मैं अपनी जान भी ले सकदी हाँ, गल साफ सुन ले जे मैनू पता चला तैनू किसी गैर ने छुआ ते मैं मर जावांगी, मैं मर जावांगी।
हेलो दोस्तों, मैं हूं अमित त्यागी और आज की गुड न्यूज़ ये है कि बॉलीवुड में एक के बाद एक फिल्में हिट हो रही हैं, लोगों को कहानियाँ पसंद आ रही है और ऐसी एक कहानी है ड्रीम गर्ल 2 की जो लोगों को बहुत पसंद आ रही है। और उस फिल्म को देखकर मैं कहूँगा कि जो जीवन के नौ रस होते हैं उनमें दो बहुत खास रस होते हैं, एक श्रृंगार रस और हास्य रस, जो इस फिल्म में भर भर के है और इस रस को बहुत खूबसूरती से निभाया Ayushmann Khurrana ने। क्यों <laughs> मैं कहूँगा इस फिल्म के हीरो भी हैं, हीरोइन भी हैं और दोनों रसों को इन्होंने खूब अच्छे से मतलब पेश किया है, चाहे वो पूजा हो चाहे करम हो। आपने फिल्म देखी हो तो आ, आपको समझ में आएगा, नहीं देखी तो प्लीज़ जाकर देखें क्योंकि I think it's one of the best. Ayushmann, you do lot of roles, लेकिन कॉमेडी जब आप करते हो तो बिल्कुल ए वन होती है। And I think Dream Girl 2 की सक्सेस से प्रूव हो गया। What you have to say?
Thank you Amit for this amazing introduction. Dream Girl 2 एक ऐसी फिल्म थी जो हमें सबको काम करते हुए बहुत मज़ा आ रहा था उसमें। Like while we were doing the funny scenes we were feeling very excited और हमें खुद हंसी आ रही थी। तो एक तरह की एक, एक, एक तरह का कॉन्फिडेंस था कि ये कहीं ना कहीं लोगों को कनेक्ट करेगी और लोगों को हंसाएगी, एंड I am glad सबको पसंद आ रही है।
तो एक जो मैं, मैंने रस की बात की तो सबसे डिफिकल्ट होता है ये हास्य रस, क्योंकि लोगों को तो बड़ा मज़ा आता है लेकिन जो कलाकार होता है उसको करने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती है। तो
ये हास्य रस ऐसा, ऐसा एक रस है जो आपके अंदर है या नहीं है, ये आप सीख नहीं सकते।
जी।
वो सेंस ऑफ ह्यूमर आपके अंदर इनहेरेंट होती है, वो कॉमेडी की टाइमिंग आपके अंदर इनहेरेंट होती है, आप उसको लेकर पैदा होते हैं, आप सीख नहीं सकते उसे। तो I am, I am, I am blessed कि हमारे जो डायरेक्टर हैं राज शांडिल्य, उनके अंदर हास्य रस की क्वालिटी है।
जी।
फिल्म के जितने एक्टर्स हैं, जो कास्ट है, सब कॉमेडी के किंग्स हैं, चाहे वो परेश रावल साहब हों, अन्नू कपूर सर हों, राजपाल यादव, विजय राज, असरानी साहब, सीमा पावा, मनजोत सिंह, अभिषेक बैनर्जी, ये सब के सब जो हैं, they are they known for their comic timing. तो ये हास्य रस उनके अंदर इंट्रिंसिक है। सो I am glad उनके साथ काम किया और हमारी फिल्म लैंड की करेक्ट।
आयुष्मान, एक फिल्म हमारे इंडस्ट्री की थी, संजीव कुमार ने फिल्म की थी नया दिन नई रात, उन्होंने सात रस के कैरेक्टर्स निभाए थे। I think it was one of the underrated films. तो उसमें भी यही बात थी कि उन्होंने वो हर रूप में ढल गए थे। आपने इतने किरदार अब तक किए हैं, सीरियस फिल्में भी की हैं, हमेशा आपकी फिल्में एक, एक, एक प्रॉमिस लेकर आती हैं, बट कॉमेडी आप पर्सनली कितना एंजॉय करते हैं, कलाकार के रूप में कितना सेटिस्फैक्शन मिलता है, और हमेशा because जब भी कॉमेडी आप करते हैं वो पसंद भी करते हैं, पर आपको कितना दिल से मज़ा आता है करने में?
सबसे ज़्यादा फिल्म कॉमेडी करके ही मज़ा आता है। I think एक एक्टर की ज़िंदगी वैसे भी एक इंसान की ज़िंदगी बहुत स्ट्रेसफुल होती है।
जी।
तो उस स्ट्रेस को लेकर अगर आप कॉमेडी फिल्म में एक्ट कर रहे हैं तो आप, आप एक तो सीन को एंजॉय कर रहे हैं, आप हंस, हंसा भी रहे हैं, हंस भी रहे हैं साथ में।
जी। जी।
तो ये जब आप डार्क फिल्म करते हैं तो आपके पीछे रिसर्च होती है, आप उस कैरेक्टर के बारे में जानते हैं, खुद एक डार्क मोड में जाते हैं एज एन एक्टर, एक, एक मेथड फॉलो करते हैं। तो it's always fun to do a comedy film.
तो ड्रीम गर्ल 2 की खास बात है कि आप उसमें हीरो भी हैं, हीरोइन भी हैं, पूजा <laughs> हीरोइन का किरदार हो और चाहे करम हीरो का किरदार हो, तो पूजा और करम दोनों में जब आप ढलते थे तो किस तरह का ट्रांसफॉर्मेशन एज एन एक्टर होता था?
यही बहुत एक्साइटिंग चीज़ है, जितना चैलेंज आपको मिलता है एज एन एक्टर आपको उतना मज़ा आता है। और मुझे पूजा को करम से बहुत अलग दिखाना था और करम को बहुत ही मैस्कुलिन दिखाना था, पूजा को बिल्कुल फेमिनिन दिखाना था।
जी।
तो वो दो अलग-अलग, टोटली अलग-अलग दो छोर पर जो ये कैरेक्टर्स हैं, इनको करने में बहुत मज़ा आया। और करम ही पूजा है फिल्म के अंदर, यही उसका एक वो है क्लाइमैक्स को जब करम ही पूजा लोगों को पता चलता तो क्या होता है।
जी।
You see while watching Dream Girl 2। I think ये दो तीन सीन्स हैं।
था।
एक तो मैं सोना भाई जो विजय राज का कैरेक्टर है, उनको जब फ़ोन पे बात करता हूँ उनको गालियाँ सुनाता हूँ,
<laughs>
एक वो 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 सीन। और अभिषेक बैनर्जी का जब रिवील होता है मेरे बाल गिर जाते हैं और हेयर फॉल हेयर फॉल बोलता हूँ और रिवील होता है कि Abhishek Banerjee is not is is उसको उनको लड़के पसंद है।
जी।
तो वो वो ये पूरा का पूरा ये जो सीन था वो कमाल का था।
और कुछ और मज़ेदार किस्से कुछ हो, हमें तो बहुत फनी लग रहे हैं, लेकिन कुछ ऐसा सीन हो जो आपको करते हुए बहुत डिफिकल्ट हो रहा हो, एक्टर ब्लॉक हो रहा हो जब कर रहे हो, लेकिन आज पर्दे पर देखते हैं तो just laugh it away.
I don't know, I think सबसे मुश्किल सबसे मुश्किल होता है एक लड़के के लिए लड़की की तरह उसकी बॉडी लैंग्वेज में डांस करना, क्योंकि सीन्स तो आप फिर भी एनैक्ट कर लेते हैं, आप एक जगह पर खड़े हैं, आप मैनेज कर लेंगे, बट when you dancing आप पकड़े जाते हैं।
Okay. जी।
तो जब उसमें वो सबसे दो मेरे बड़े डांस हैं इस फिल्म के अंदर, एक तो जमुना पार जो फर्स्ट हाफ में है और क्लाइमैक्स का सॉन्ग मैं मर जावांगी, ये दोनों मेरे लिए टफ था।
जी।
और इमोट करना जब क्लाइमैक्स के टाइम पे जब मैं लड़की की तरह इमोट कर रहा हूँ और सामने मेरी गर्लफ्रेंड है और वो समझ जाती है कि करम है, तो I think that was very tricky.
जी। तो जब डांस कर रहे थे तो जहन में कौन थी? माधुरी, श्रीदेवी, जो भी हमारी अभिनेत्रियां हैं।
माधुरी दीक्षित, श्रीदेवी और original dream girl Hema Malini.
<laughs>
तो I think ये मेरे जहन में थी। मैंने कभी जहन में मेल एक्टर को नहीं रखा, हालांकि मेल एक्टर्स ने काफ़ी अच्छे उम्दा परफॉर्मेंसेस दिए हैं।
जी।
कमल हासन सर, आंटी नंबर वन में गोविंदा जी, आमिर खान सर, सब बहुत बहुत एक्टर्स ने ये ये परफॉर्मेंसेस दी हैं, बट जब तक मेरा कंपटीशन फीमेल एक्टर ना हो तब तक वो ओरिजिनलिटी और ऑथेंटिसिटी नहीं आ पाएगी।
जी। आयुष्मान, एक एक्टर के लाइफ भी एक रोलर कोस्टर राइड होती है। सक्सेस में आदमी खुश होता है, लेकिन फेलियर्स जब होती हैं तो क्या कुछ सीख लेती है। पिछली कुछ फिल्में अगर आपने बहुत अच्छी की लेकिन दर्शकों को शायद पसंद ना आई, तो लेकिन हमेशा जैसे गुरुदत्त ने कागज़ के फूल के, लेकिन उनकी लैंडमार्क बन गई। तो ऐसी कौन सी फेलियर्स फिल्म थी जो आपके दिल के बहुत करीब थी, ना चली हो दर्शकों के, लेकिन आपको लगता है कि वो हमेशा जानी जाएंगी आपके करियर में, हमेशा दिल भी you had fun playing them?
I think दो फिल्में हैं जो uh, मेरे दिल के बहुत करीब हैं। uh, मेरी प्यारी बिंदु और एक्शन हीरो, ये दो ऐसी फ़िल्में हैं जो क्रिटिकल अक्लेम उसे काफ़ी मिला था।
जी।
और अभी भी ये फ़िल्म ऐसी है जो 20-25 साल बाद अभी तक उसको उसका ड्यू ओटीटी पे मिल रहा है। अब ऐसा नहीं दर्शकों को वो फ़िल्में पसंद आई पर अलग मीडियम पे पसंद आई।
जी, सही कहा आपने। जी।
तो ये दो फ़िल्में हैं ऐसी जो मेरे भी दिल के करीब है, जो इतनी नहीं चली। जैमिंग विद एकता कपूर अभी 50 करोड़ हम पार कर चुके हैं और राज शांडिल्य के मुताबिक हमें शतक लगाना चाहिए। सो लेट्स सी. और Ekta and we are all jamming कि कब हमें सक्सेस पार्टी करनी चाहिए।
ऑल द बेस्ट. हमारी इंडस्ट्री में बहुत कम ऐसे लोग हैं जो रियल टैलेंटेड हैं। Ayushmann, your real talent house, and बहुत खुशी की बात है कि ये फिल्म चली एंड बहुत कोई ऐसा अच्छा काम करते रहिए, अच्छी फिल्में करते रहिए एंड हम हर आपका इंटरव्यू करते रहे हर सक्सेस पे।
Thank you, thank you Amit,
All the best and you rock.
thank you Amit, thank you, thank you, thank you so much.